Hello everyone, welcome to Magnet Brains. पिछले वीडियो में हमने देखा कि बैंकिंग में क्या क्या इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज हैं एंड उनका क्या इंप्लीकेशन है फ्यूचर बैंकिंग के ऊपर। इस वीडियो में हम देखेंगे हमारा jaiib का पहला paper principle and practices of banking का module c banking technology का last topic security considerations and mitigation measures in banks. तो आइए शुरू करते हैं। लास्ट वीडियो पे हमने पढ़ा था कि बैंक्स जैसे जैसे टेक्नोलॉजी इमर्ज हो रही हैं उसके सारे जो इंप्लीकेशन बैंक्स फेस करेंगे उनमें बहुत सारे एडवांटेजेस रहेंगे। बैंक अच्छी सर्विस प्रोवाइड कर पाएंगे, उनका क्वालिटी ऑफ जो ऑफरिंग्स होंगी वो बहुत इंप्रूव हो जाएगा। लेकिन जो सबसे बड़ा उसके साथ कौन था, मतलब सबसे बड़ा इशू था वो क्या होगा कि हम और ज़्यादा वल्नरेबल हो जाएंगे डिफरेंट टाइप के रिस्क के लिए। अभी तक तो क्या था कि भाई एक एम्प्लॉय गलती करे या कोई चीज़ हो वो चीज़ का रिस्क था, लेकिन अब साइबर सिक्योरिटी रिस्क भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर बन जाएगा। इस तरीके के बहुत सारे रिस्क होते हैं जो बैंक फेस करता है, जो सिक्योरिटी इश्यूज फेस करता है, वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। Banks are prone to various risk and online frauds and they have started focusing on cyber security as of now. पहले क्या होता था कि भाई ये जो फ्रॉड होते थे वो काफी कम होते थे। अब आपने जामतारा करके अगर नेटफ्लिक्स पे सीरीज देखी हो, उसमें क्या देखा गया कि लोग कितना मतलब सोशल इंजीनियरिंग करके लोगों के मतलब एकदम करीब जाके उनको कैसे एकदम स्मार्ट स्मार्ट लोगों को बेवकूफ बना जाते हैं वो लोग। तो इस तरीके से बैंक्स बहुत सारे डिफरेंट तरीके से अटैक्स फेस करता है। तो bank needs to be prepared कि हाँ भाई अगर वो अच्छी क्वालिटी ऑफ सर्विस ऑफर करना चाहता है तो they need to be prepared कि हाँ भाई इसको हम कैसे टैकल करें। Computer systems are vulnerable to risks and attacks. Vulnerable components of computer environments, कुछ एनवायरनमेंट जो है वो अगर उनको हम क्लासीफाई करें कि क्या क्या वल्नरेबल है तो यहां देख लेते हैं। डेटा एंड सॉफ्टवेयर, जो हम सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं, जो हमारा डेटा है that is vulnerable to attacks. Infrastructure, computer infrastructure की बात कर रहा हूं, ऐसा नहीं कि कोई बिल्डिंग आके तोड़ दे, बुलडोजर चढ़ा दे ब्रांच में, ऐसा कुछ नहीं होता। लेकिन जो हमारा नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर है वो रिस्क पे वो है। पीपलवेयर, एंड पीपलवेयर क्या है कि भाई जो लोग हैं, जो लोग ऑपरेट कर रहे हैं उन कंप्यूटर्स को, उनके बारे में बात की जा रही है। एंड इसका अगर आप डेफिनेशन देखें तो वे है the role played by people in managing and running computer systems. आप एक काम करो, फॉर एग्जांपल अगर कोई बंदा चाहता है कि मैं बैंक को मैं कुछ गड़बड़ करना चाहता हूं या वो करना चाहता हूं, आप कुछ नहीं करना है उस बंदे को, उसको बाहर थोड़ा ना कुछ डील करने के मैं बैंक की ब्रांच तोड़ दूंगा कि उसके वायर काट दूं, वो सब तो सब रिपेयर हो जाएगा, बैंक के पास सबके फेल सेफ होते हैं। आप किसी एक अंदर बंदे को पकड़ के अपना बना लो ये, और उससे आप अंदर अंदर कुछ कुछ गड़बड़ करवाते जाओ कि भाई ये गड़बड़ कर दे, ये अटका दे, वो कर दे, ऐसा कर दे, ये सारी जो इशू हो रहे हैं, कई बार कुछ 19-20 बैंक कर रहा है वो रिपोर्ट कर दे, कस्टमर्स को इंस्टिगेट कर दे कि हाँ भाई जाके करे, तो your job is already done. तो इस तरीके के इश्यूज भी बैंक को बहुत दिमाग में अपने लेके चलना पड़ते हैं, तो वो पीपल वेयर के अंदर आता है। अब बैंक्स किन किन टाइप के थ्रेट्स फेस करता है। पहला हो गया भाई एनवायरमेंटल हैजार्ड्स, जो आसपास का एनवायरमेंट होता है। जरूरी नहीं है कि आप बाहर के एनवायरनमेंट की बात करें, आसपास के एनवायरनमेंट की भी बात कर सकते हैं कि भाई मान लो आपका पीसी, आपकी टेबल टूटी हुई है और पीसी उस पर रखा हुआ है आपका, वो टेबल कभी भी टूट सकती है, पीसी गिर जाएगा, तो उसके आसपास का एनवायरनमेंट पीसी का नहीं है तो it is also risk ना कि आपका डिवाइस डैमेज हो रहा है, एक आपका सर्विस इंटरप्शन हो रहा है, तो that is also risk. Human errors and omission, आपको किसी का अकाउंट 10,000 से क्रेडिट करना था, आपने बेध्यानी में 10 लाख से क्रेडिट कर दिया, तो this is an human omission, clerical error है ये चीज का है। अनरिलायबल सिस्टम कि भाई आपने एक ट्रांजैक्शन था 10,000 का, उसको पोस्ट किया, वो एरर दे दिया, आपने फिर से पोस्ट किया, उसने एरर दे दिया, आपने तीसरी बार पोस्ट किया तो वो पोस्ट हो गया, लेकिन पता चला कि वो तो 3 बार पोस्ट हो गया था, तो that is also problem, the system is unreliable. Malicious damage, मेरा दिमाग चला कि बैंक छोड़ रहा हूं, बैंक छोड़ते छोड़ते मैं ये गड़बड़ करता जा रहा हूं, तो ये मैंने मेलिशियसली किया, मैंने जानबूझ के किया, तो ये भी एक इशू हो गया। इंटरप्शन इन सर्विसेज, कि भाई आप किसी को कुछ सर्विस ऑफर करने जा रहे थे, वो था किसी ने वायर काट दिए जाके, तो भाई कुछ टाइम के लिए तो सर्विस इंटरप्ट हो ही गई, तो एक इंटरप्शन इन सर्विसेज है। और जो फ्रॉड्स होते हैं कि जो लोग जानबूझ के कस्टमर के एंड पे या स्टाफ के एंड पे, जो लोग जानबूझ के बैंक को बेवकूफ बनाने की कोशिश करते हैं अपने मॉनेटरी गेन के लिए, तो वो फ्रॉड्स कहलाते हैं। और अब जो कंट्रोल मैकेनिज्म होते हैं ये दो टाइप के होते हैं। इनका काम क्या है भाई कि इनका काम है to manage the risk effectively. Risk तो हमेशा रहेगा, जो बोलते हैं ना रिस्क है तो इश्क है, वो वाली बात है, तो रिस्क तो हमेशा ही रहेगा, बैंक्स को फेस करना पड़ेगा, क्योंकि कई बार कोई चीजें आपके कंट्रोल में होती है और कई बार some things are beyond your control. तो बैंक्स क्या कर सकते हैं, उसकी रिस्क मिटिगेशन पॉलिसी बना सकते हैं। अब भाई कहीं बाढ़ आती है, फॉर एग्जांपल आसाम एक ऐसा स्टेट है कि पता है कि भाई बारिश ज्यादा होगी तो बाढ़ आती ही आती है, and there is very little you can do उस बाढ़ को रोकने के लिए। आप ये नहीं कर सकते कि ब्रह्मपुत्रा के साइड में डैम बना दो तो भाई वो बाढ़ पूरी रुक जाएगी, लोग खुश हो जाएंगे, वो पॉसिबल नहीं है करना, it is not viable कि आप वैसा कुछ स्टेप ले लो। तो लोग क्या करते हैं, उस रिस्क को मिटिगेट करने के स्टेप लेते हैं, यार लेना चाहिए वैसा स्टेप जो गवर्नमेंट को लेना चाहिए कि भाई उनको पता है कि इतने से इतना पीरियड डेटा एनालाइज कर लिया कि बाढ़ आने की सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी है, तो जो अर्ली वार्निंग सिस्टम्स है वो उन्होंने बना दिए। जैसे बैंक में भी अर्ली वार्निंग सिस्टम्स होते हैं, वैसे उन्होंने अर्ली वार्निंग सिस्टम बना दिए और उस पूरे एरिया में मल्टीपल टाइम ड्रिल्स कराई, ऐसे शेल्टर होम बना लिए कि बाढ़ अगर इस लेवल पे आई तो हम ये अपना लेवल ए अलर्ट साउंड करेंगे, इस लेवल पे आई तो बी अलर्ट साउंड करेंगे, इस लेवल पे आई तो एकदम मतलब कि भाई सब तबाह हो जाएगा, लेवल सी अलर्ट साउंड करेंगे। उन तीनों में क्या स्टेप रहेंगे, ऐसे स्टेप सबके पास रहते हैं। जो नेशनल NRDF जो हमारा रहता है कि डिजास्टर रिलीफ NDRF sorry जो रहता है, उनके पास ऐसे स्टेप होते हैं। उसी तरीके के बैंक्स के पास भी ऐसे सारे कंट्रोल मैकेनिज्म्स होते हैं। एक होता है preventive which eliminates error from reoccurring, and एक होता है डिटेक्टिव, ये which identify errors after they occur, कि भाई कोई गलती हो गई तो अब उस एरर को पकड़ना है तो वो होता है डिटेक्टिव। और प्रिवेंटिव होता है कि उस एरर एक वो हो गया तो वो होना नहीं चाहिए, दूसरी बार नहीं होना चाहिए, उसको वो कर दिया तो। अब कंट्रोल के टाइप क्या होते हैं? फिजिकल कंट्रोल होता है कि भाई कंट्रोल ओवर एक्सेस, कि भाई आपकी ब्रांच में जो सब स्टाफ है they are not allowed to access the CBS module 100 power पे, ऑफिसर की पावर पे, जो एक यूजर की पावर रहती है उस पर नहीं कर सकते। कंट्रोल ओवर आउटपुट्स, एक पर्टिकुलर बंदा है कैश अगर दे रहा है तो कैशियर ही दे सकता है, ऐसा नहीं कि ब्रांच मैनेजर कैबिन में चलता हुआ कोई अच्छा कस्टमर है और ये 500 की दो गड्डी उठा के दे देगा, हाँ ठीक है बाद में एडजस्ट कर लेना, that is not allowed. तो एक इंसान का आउटपुट उस तरीके से फिजिकली कंट्रोल किया जा सकता है। रूटीन चेक्स, आपके सर्कल हेड आके चेक करके आपसे बोलें कि भाई आपने आपकी डेली मॉनिटरिंग सिस्टम की रिपोर्ट निकाली है कि नहीं, डॉक्यूमेंटेशन रजिस्टर भरा है कि नहीं, क्या क्या इश्यूज हैं, तो ये उनके रूटीन चेक्स होते हैं।
Logical controls, just minimum access, कि भाई आपको जो एक एक्सेस होता है ना वो जस्ट मिनिमम एक्सेस। मान लीजिए मैं एक ब्रांच में ऑफिसर हूं तो मेरे पास जो एक्सेस होना चाहिए वो just minimum, bare minimum access होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि मेरे पास एक्सेस पूरा 100 पावर का हो जाए कि हर काम मैं कर पाऊं। हर काम अगर मैं कर पाऊंगा तो मैनेजर की जरूरत ही नहीं रहेगी फिर ब्रांच में, ये रहेगा। वैसे ही जो डीबी यूजर होते हैं, जो आपके डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं, सुपर यूजर्स होते हैं, उनके पास मान लीजिए 1 से लेके 400 तक पावर होती है। जो आपकी क्लरिकल उनकी होती है उनकी 20, 25 ऐसी पावर होती है। जो ऑफिसर होती है वो 40 से स्टार्ट होती है, डिपेंडिंग ऑन कौन सी रैंक है उसकी रहती है। और जो मैनेजर होता है इररिस्पेक्टिव ऑफ वो किस लेवल का ऑफिसर है उसकी 100 पावर होती है। ये मैं आपको फिनेकल सिस्टम का बता रहा हूं। जो 400 पावर होती है वो होती है सुपर यूजर्स की। इनका काम क्या होता है? इनका काम ये होता है कि कुछ मेंटेनेंस करना। ये काम मेन लाइव एनवायरनमेंट में काम नहीं करते ये लोग। ये लोग क्या है कि उस सिस्टम में कुछ टेस्टिंग होती है वो सब चीजों का करते हैं, and they can do anything that they want. System में वो ऐसा कर सकते हैं कि इस अकाउंट में 50 रुपए हैं तो इस अकाउंट से आपके अकाउंट में 50 करोड़ रुपए डाल दें निकाल के, ये अकाउंट नेगेटिव 49 करोड़ में चला जाएगा, ऐसा कर सकते हैं वो। वो कुछ भी कर सकते हैं, मतलब वो मान ये कर सकते हैं कि लोन ऑलरेडी दे दिया जा चुका है, लोन में 0 रुपए, उस लोन में से 1 लाख रुपए और निकाल लें, ये सब चीजें कर सकते हैं। इसीलिए ये पावर्स लाइव एनवायरनमेंट में नहीं दी जाती। ये पावर्स जो रहती हैं ये सारी पावर्स उसमें रहती हैं कि टेस्टिंग एनवायरनमेंट में, कि आप टेस्ट करके देखो कि हाँ भाई ये एनेबल कर रहा है, क्या एरर प्रॉम्प्ट आ रहा है, एरर प्रॉम्प्ट आने के बाद क्या वो दे रहा है कि कर पा रहा है कि नहीं आ पा रहा है, इस तरीके की टेस्टिंग में यूज होती है। तो लॉजिकल कंट्रोल क्या रहता है कि जस्ट मिनिमम एक्सेस दो आपकी, भाई जिस इंसान को 40 का एक्सेस है उसको 40 का ही एक्सेस दो। आप ये मत बोलो कि नहीं यार ये मान लीजिए कोई क्लरिकल है, तू भी 100 का एक्सेस ले ले, तू भी कुछ भी पोस्ट कर दे, पता हो नहीं पता हो कर दे, क्या फर्क पड़ रहा है, बात यह कि भाई अच्छा है ना काम जल्दी हो जाएगा, तो that is not allowed. Internal controls, internal control क्या होते हैं कि अकाउंटिंग कंट्रोल होते हैं, इसमें वैलिडेशन चेक होता है, कोई भी आप जो होता है ना, और ऑथराइजेशन होते हैं कि किसी अकाउंट की थ्रेशोल्ड लिमिट क्रॉस हो रही है तो उसको 100 पावर ही ऑथराइज कर पाएगा। किसी लोन अकाउंट में अगर कुछ हो रहा है, डिसबर्समेंट हो रहा है, उसको वेरीफाई कौन कर पाएगा कि उसको वेरिफिकेशन मान लीजिए कोई ऑफिसर एंड अबव कर पाएगा, 40 प्लस कर पाएगा। अगर किसी अकाउंट में आप कुछ कर रहे हो तो उसका वैलिडेशन होता है कि भाई दो बार की मान लो आप इसे चेक बॉक्सेस बने आ जाते हैं, आप उस चेक बॉक्सेस को टिक करके फिर नेक्स्ट पे टिक करते हो तब जाके वो चीज होता है। ऐसा दो बार होता है जिससे कि आप वैलिडेट कर पाओ कि हाँ भाई ये चीज पॉसिबल है कि भी नहीं है, सिस्टम वैलिडेट कर ले उसको। Administrative controls as per policy, admin control ये कहते हैं कि भाई किस इंसान को क्या कंट्रोल देना है डिपेंडिंग ऑन बैंक की पॉलिसी, उसकी पोस्टिंग क्या है वो रहता है। एंड वेरिफिकेशन ऑफ पैरामीटर्स कि भाई जो चीज आप कर रहे हो वो वेरीफाई हो रही है कि नहीं। फॉर एग्जाम्पल सिद्धार्थ के लोन अकाउंट से नहीं, सिद्धार्थ के सेविंग्स अकाउंट से सिद्धार्थ के लोन अकाउंट में पैसा डालना है तो वो डायरेक्टली डालने देगा। मान लीजिए कि सिद्धार्थ नहीं श्वेता करके कोई है, उसके सेविंग्स अकाउंट से आपको सिद्धार्थ के लोन अकाउंट में पैसा डालना है। अब जब आप ये डालेंगे तो हो सकता है वो आपको एक एरर दे दे कि कस्टमर आईडी डिफर करती है, ये नाम डिफरेंट है, आप क्यों पैसा डाल रहे हो। आपको रोकेगा नहीं, वो आपको बता देगा कि हाँ भाई ये चीज है, this is something which is happening, एक बार आप चेक कर रहे हो कि आप यही इंटेंड कर रहे थे क्या। हो सकता है ये हो कि भाई श्वेता सिद्धार्थ की वाइफ हो एंड उसके अकाउंट से सिद्धार्थ अपने पैसे उसमें डालना चाह रहा हो, अपने लोन अकाउंट में उससे भरवाना चाह रहा हो, तो which is allowed भाई, उसकी मर्जी भाई, कोई भी बंदा डाल सकता है किसी के भी अकाउंट में पैसे। तो इस तरीके का वेरिफिकेशन ऑफ पैरामीटर्स होते हैं कि वो आपको ऐसा प्रॉम्प्ट कर देता है कि क्या होगा क्या नहीं होगा। अब आता एक और है ऑपरेशनल कंट्रोल, जिस सॉफ्टवेयर में एम्बेडेड होते हैं, जब आप ऑपरेशन करने जाते हो तो कोई चीज आपको करने नहीं देगा, that is operational control. Checksum verification, checksum में क्या रहता है आपका बेसिकली कि जब आपके डे एंड प्रोसेस रहती है, सारी चीजें वो हो रहे होते हैं, तो वो सब चीजों को वेरीफाई करता है कि हाँ भाई इतने आपके वाउचर निकले थे, इतना वो हुआ था, ये एक वेरिफिकेशन होता है। उसमें अगर उसको कुछ एरर दिखता है तो वो एक रिपोर्ट में जनरेट करके आपको एरर दे देता है। ऑडिट ट्रेल, ऑडिट ट्रेल क्या कहता है कि एक लोन अकाउंट में 4 लोगों ने एडिट किया, किसी ने मान ले पहले 3 लोगों ने सही किया, एक जो आखिरी बंदा था उसने कुछ गड़बड़ कर दी, उसका इंटरेस्ट जीरो कर दिया, तो ऑडिट ट्रेल उन चारों का नाम दिखा देगा, पहले इसने किया, इसने किया, इसने किया, इसने किया, इसने इतने तारीख को इतने टाइम पे किया, इसने इतने तारीख को किया, ऐसा ऐसा करके वो आपको पूरा बता देगा। तो आप देख सकते हो कि हाँ भाई इन 3 में से इन 3 की तो कोई गलती नहीं थी, ये थोड़ा गड़बड़ आदमी था, तो इसको आप चार्जशीट करो। ये था। डेटा इंक्रिप्शन, जो भी डेटा ए पॉइंट से बी पॉइंट जाता है वो डेटा ऐसा ही नहीं जाता कि सिद्धार्थ ने श्वेता के अकाउंट में 10 रुपए डाले तो 10 रुपए का मैसेज बन के वहां जा रहा है, नहीं, ऐसा नहीं होता, वो एनक्रिप्ट होकर जाता है। ये बात सिद्धार्थ और श्वेता के अलावा किसी और को पता नहीं होनी चाहिए कि उनके अकाउंट में कितने रुपए का ट्रांजैक्शन हुआ। Computer audit, regular and independent test of security and control procedure is known as audit. एक कोई थर्ड पार्टी आके जब आपके ऑडिटर जो हमारी ब्रांच में आता है, स्टैट्यूटरी ऑडिटर हो गया, कोई सीए हो गए या फिर इंटरनल ऑडिटर हो गया, वो आके आपकी लोन फाइल्स देखते हैं। अब आपको पता है कि यार ये तो मेरा ही दोस्त है, इसका लोन अकाउंट है, कोई दिक्कत ही नहीं है, ये तो अपन कर देंगे, कोई इशू नहीं है। तो ये आपको पता है ना, बैंक के हिसाब से तो वो सही नहीं है, तो बैंक के हिसाब से अगर वो चीज सही नहीं है तो बैंक उसको क्या बोलेगा कि नहीं, ये सारी चीजें आपको ऑन पेपर होल्ड करना जरूरी है, अगर आप वो होल्ड नहीं कर रहे हो तो that is a problem then. तो वो सारी ये जो इश्यूज रहेंगे ये ऑडिट में क्रॉप अप होते हैं। तो रेगुलर ऑडिट बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी बैंक के लिए। इसका स्कोप क्या है? To check compliance, to review the quality of operational policies and integrity review, कि भाई जो काम हो रहा है उसमें ऑनेस्टी इंटीग्रिटी से हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ऑडिट की अप्रोचेस क्या होती हैं? एक अराउंड the computer होती है, एक थ्रू the computer होती है, एक विद the computer होती है। अराउंड the computer branch के बाकी प्रमाइसेस को आपने चेक कर लिया, थ्रू the computer की कंप्यूटर को यूज करके, और विद the computer, computer के साथ आपने उसका ऑडिट किया। बहुत डिटेल में जानने की जरूरत नहीं है, बस ये बेसिक टर्म्स आपको पता होने चाहिए। एक होता है इंफॉर्मेशन सिस्टम्स ऑडिट, जो क्या कहता है, which is carried out using computer aided audit tools and technique. Auditors का एक स्पेशलाइज्ड टूल होता है जो उनको हाईलाइट कर देता है कि इस अकाउंट में ये ये चीजें आपको चेक करना है। ये कंट्रोल्स क्या इवैल्यूएट होते हैं? Deterrent, preventive, detective and corrective. ये जितने भी आपके कंट्रोल्स मेजर्स थे उनका भी सबका ऑडिट होता है, जहां पर यह देखा जाता है कि क्या ये कंट्रोल अच्छे से वर्क कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। इंफॉर्मेशन सिस्टम सिक्योरिटी, अब क्या होता है, एक सिग्निफिकेंट ऑपरेशन एडवांटेज होता है कंप्यूटर सिस्टम्स के थ्रू, जो कि हमने मल्टीपल वीडियोस में पढ़ चुके हैं कंप्यूटर क्या हमें ऑफर करते हैं। But they are vulnerable to security threats. जितना भी सिक्योरिटी वो रहता है ना, कंप्यूटर आपको कितने भी फायदा दे रहे हैं, कहीं ना कहीं उनमें कोई ना कोई थ्रेट का एक पॉसिबिलिटी तो रहती ही रहती है। Therefore, various controls are implemented to maintain confidentiality, integrity and availability of information systems. बहुत सारे कंट्रोल मेजर इसमें इंप्लीमेंट होते हैं, जैसे कि Identification, authentication, authorization, non repudiation, proof of operation and access control. एक एक करके समझ लेते हैं। आइडेंटिफिकेशन, ये जो ट्रांजैक्शन कर रहा है ये कौन कर रहा है, क्या ये सिद्धार्थ है, उसका थंब लगा है, बायोमेट्रिक टूल से उसने वो किया है, हाँ ओके सिद्धार्थ है, वेरीफाई हो गया। ऑथेंटिकेशन, कि हाँ भाई ये जो आप ए पॉइंट से बी पॉइंट पे आप जो ट्रांजैक्शन करना चाह रहे हो, क्या ये ऑथेंटिकेट हो रहा है, उसको कंप्यूटर सिस्टम कर रहा है कि क्या इसके अकाउंट में पैसा है बी को भेजने के लिए, हाँ है, ऑथेंटिकेट हो गया। ऑथराइजेशन, क्या ये जो बंदा आइडेंटिफाई होता है उसको अथॉरिटी है ट्रांजैक्शन कैरी आउट करने की है। इसका फिजिकल फॉर्मेट क्या होता है कि क्या आपके पास कोई मैंडेट है कस्टमर का कि कस्टमर के अकाउंट से पैसे इधर से उधर भेजना है, या आप अपना right to set off use कर रहे हो उसके लोन अकाउंट में डाल रहे हो, क्या आपके पास ऐसा मैंडेट है, वो आपने ऑथराइज कर लिया। नॉन रेप्यूडिएशन, ये होता है प्रूफ ऑफ ऑपरेशन। सिद्धार्थ ने ये भेजे तो क्या है सिद्धार्थ का ये पता कैसे चलेगा आपका कि क्या भाई ये सिद्धार्थ डिलीट कर सकता है सिस्टम से कि मैंने तो ट्रांजैक्शन किया ही नहीं, ये तो भाई किसी और ने ट्रांजैक्शन किया था, नहीं कर सकता। नॉन रेप्यूडिएशन, कंप्यूटर में वो फील्ड परमानेंटली आ जाएगी, ये एक रुपए भी इस जगह से इस पॉइंट में मूव किया गया है तो इस पर्टिकुलर आईडी से मूव हुआ है, ये है। एंड एक्सेस कंट्रोल, क्या सिद्धार्थ के पास उस पर्टिकुलर मॉड्यूल का, मान लो उसको सीआरएम मॉड्यूल का एक्सेस नहीं मिलना चाहिए, लेकिन क्या उसके पास उस चीज का एक्सेस है, अगर है तो that is wrong, that need to be rectified. और थ्रेट्स क्या होते हैं इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी को? एक वायरस होता है जो कंप्यूटर वायरस हम बोलते हैं, ये तो हम सभी जानते हैं क्या होता है। एक malicious piece of software जो कंप्यूटर की रेगुलर फंक्शनिंग को अफेक्ट करता है, बिजनेस को स्टॉप करता है, ये उसको हम वायरस बोलते हैं। DDoS, distributed denial of service, DDoS, जितने भी गेमर होंगे वो समझ रहे होंगे। DDoS क्या होता है भाई? DDoS का काम ये होता है कि आप पैकेट ओवरफ्लो कर देते हो। फॉर एग्जाम्पल आपकी PNB की वेबसाइट है, PNB की वेबसाइट पे की कैपेसिटी है कि एक बार में 1 करोड़ लोग उसको खोल के देख सकते हैं। तो उसने क्या किया, जो अटैकर था उसने क्या किया, 2 करोड़ ऐसे सिस्टम बनाए, वर्चुअल सिस्टम, और 2 करोड़ से उस वेबसाइट को ओपनिंग की रिक्वेस्ट भेजी। तब उसकी कैपेसिटी इतनी नहीं है उसको हैंडल करने की, तो वेबसाइट क्रैश हो गई, उसके कारण वो लोड नहीं हो रही। इसको हम DDoS बोलते हैं। बहुत बार ऐसा होता है बहुत सारे बैंक्स के साथ कि उनके DDoS attacks उन पे होते हैं, उनकी वेबसाइट डाउन हो जाती है। रैंसमवेयर, रैंसमवेयर क्या होता है, आपका कंप्यूटर पर लॉक लग जाएगा और बोलेगा कि इस एड्रेस पे इतना क्रिप्टो भेज दो तो ही आपका अकाउंट अनलॉक होगा, वरना पूरा डेटा आपको डिलीट करना पड़ेगा, फॉर्मेट करना पड़ेगा, वो रैंसमवेयर होता है। मालवेयर और वायरस ऑलमोस्ट सेम होते हैं कि कोई मैलिशियस सॉफ्टवेयर, जो आपका सॉफ्टवेयर कुछ करे कि भाई आप वेबसाइट खोलो तो हर बार अमेजॉन का ही पेज खुले, आप कोई भी कुछ भी मेहनत कर लो चेक करने की, वो हो ही ना, आपके अमेजॉन का ही पेज खुले ये वाला वो, तो एक मालवेयर आपके डिवाइस में आ गया है। फिशिंग, फिशिंग क्या होता है कि बेसिकली वही कैट फिशिंग वाले टर्म से फिशिंग आया है कि एक PNB की वेबसाइट जिस पे आप इंटरनेट बैंकिंग पे लॉगिन करने जाओगे उसमें सब कुछ PNB जैसा होगा, आपको एक नॉर्मल वेबसाइट होगी उसमें सब कुछ PNB जैसा दिखेगा, पर उसका एड्रेस में कुछ चेंज होगा, PNB की जगह PNBB होगा या PNNB होगा या PPNB होगा, इस तरीके से होगा।
SBI में जो SBI है वो कैपिटल में आई की जगह L लगा देंगे वो, तो आपको लगेगा I capital लिखा हुआ है, ऐसा कुछ है। तो इस तरीके से क्या होगा, जब आप अपनी इंफॉर्मेशन एंटर करोगे तो आपको एरर देगा कि अरे ये एरर आया है और अभी तो वेबसाइट डाउन है, लोड नहीं हो पा रही। आपको लगा ठीक है यार वैसे भी इनकी वेबसाइट डाउन रहती है, बट आपका पूरा डेटा किसी एक थर्ड पार्टी के पास चला गया जिसने बस एक फ्रंट पेज बना के रखा था। वो होती है फिशिंग। वेलिंग क्या होता है कि हाई प्रोफाइल फिशिंग, कि भाई फिशिंग आप और मेरे जैसे नॉर्मल लोगों पे होगी फिशिंग तो नॉर्मल होती है, लेकिन हमारी बैंक के एमडी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के साथ हो तो उसको वेलिंग बोलने लगते हैं, क्योंकि बड़ी मछली है ना, उनको फंसाएंगे तो ज्यादा पैसा मिलेगा, इसलिए उसको वेलिंग बोलते हैं। विशिंग, फिशिंग यूजिंग वॉइप। <clears throat> आपको कोई फोन करके ऐसा कर रहा है कि हेलो मैं पीएनबी के कस्टमर केयर से बात कर रहा हूं, आपको 3000 रुपए का रिफंड आना था, क्या वो आ गया है? अच्छा अच्छा नहीं आया है, ओके ये आप डाउनलोड करिए और ये बटन पे क्लिक करिए तो आपका रिफंड प्रोसेस हो जाएगा। ये वॉइस के थ्रू फिशिंग कर रहे हो आप। Smishing, phishing through text messages. Congratulations, you have won a lottery of 1 crore rupees. Please click here, fill these details and upload your Aadhaar and PAN card to receive the money. So that is phishing using smishing बोलते हैं, which is SMS और टेक्स्ट मैसेजेस को यूज करके फिशिंग होती है, वो होता है। अब हमने थ्रेट्स तो देख लिया, अब इनका देखते हैं कि इनको मैनेज कैसे किया जाता है। The threats of to information systems can be mitigated by employing specific methods. जो होते हैं उन मेथड्स को यूज करके हम उन थ्रेट्स को मिटिगेट कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं। क्या होता है सबसे पहला, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी असेसमेंट, या IS जो इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी है उसका सिक्योरिटी असेसमेंट। इसमें इसका काम होता है थ्रेट को एनालाइज करना कि भाई कितना हमारा थ्रेट कितना है हमारा। पेरीमीटर प्रोटेक्शन, पेरीमीटर क्या कि भाई बैंक को, अब आप अगर मान लो अपने एरिया को, फिजिकल एरिया को प्रोटेक्ट करना चाहते हो तो आप उसके बाद में पूरी फेंस लगाते हो ना, वैसे ही यहाँ पर उस पेरीमीटर को प्रोटेक्ट करने के लिए वर्चुअल फेंसिंग होती है, जिस कैसे होती है, फायरवॉल के through, intruder detective and preventive systems के थ्रू, कि कुछ हो तो ऑटोमेटिकली एक अलर्ट रेज हो जाए, इस तरीके का। और चेंज मैनेजमेंट, कि भाई जो ओवरऑल आपको जो उसमें मैनेजमेंट वो करना है, जो चेंजेस आपको लाने हैं, उसका भी मैनेजमेंट प्रॉपर होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि भाई किसी को भी उठा के आप कहीं भी ले आए तो वो चीज ऑपरेट हो गई। तो these are all the components of threat management. इसके बाद IT resource की वैल्यूएशन रिक्वायरमेंट होती है, जिसमें कंपोनेंट्स क्या होते हैं, कंप्यूटर हार्डवेयर का, सॉफ्टवेयर का, डेटा का और कम्युनिकेशन चैनल का, इन सब का इवैल्यूएशन होता है। यहां पर यह देखा जाता है कि हाँ भाई क्या ये वल्नरेबल तो नहीं है, क्या सारी सिक्योरिटी पॉलिसीज, कंप्लायंस पॉलिसीज इसमें फॉलो की जा रही है कि नहीं की जा रही। इनका जो असेसमेंट होता है वो इन कंपोनेंट्स का एक असेसमेंट होता है, क्योंकि यही चार कंपोनेंट मेन है जो एक कंप्यूटर सिस्टम में और बैंकिंग सिस्टम में मैटर करते हैं और यूज होते हैं। अब क्या होता है भाई, मान लो दिक्कत हो गई, गड़बड़ हो गई, सिस्टम आपके ऑफलाइन चले गए, अब उसको आपको कोई ना कोई आपके पास तो ऐसे एक तरीका होना चाहिए ना कि आप उसको वापस रिवाइव कर पाओ। तो रिवाइव करने के लिए क्या तरीका होता है, डिजास्टर रिकवरी मैनेजमेंट। डिजास्टर इस केस में हम क्या कहेंगे, any event which results in obstruction of essential business functions for a considerable period of time. 10 minute का सर्वर डाउन डिजास्टर नहीं होता, 5 दिन का सर्वर डाउन होता है।
The effect of disaster is quantified. 5 दिन का सर्वर डाउन हुआ, पीएनबी को नुकसान हो गया 20 करोड़ रुपए का, ये क्वांटिफाई किया गया है। तो इस 20 करोड़ को बचाने के लिए अगर हमने यहाँ इन्वेस्ट कर दिए होते 2 करोड़ तो क्या बच सकते थे? There is a possibility कि बच सकते थे। डिजास्टर रिकवरी प्लानिंग के कुछ स्टेप्स होते हैं। सबसे पहला होता है कि अवेयरनेस, हाँ भाई डिजास्टर हो सकता है, डिजास्टर होगा तो क्या क्या होगा, क्या इशू होगा। प्रिपरेशन, ओके डिजास्टर होगा तो ये एसेंशियल कंपोनेंट्स है, we need to get them up running as fast as possible, ये होती है प्रिपरेशन। उसकी टेस्टिंग, जो ड्राई रन हम बोलते हैं कि उसका टेस्टिंग करेंगे हम कि हाँ भाई एक्चुअल में वो होगा तो ऐसा होगा, क्या हमारे सिस्टम जैसा हम रिस्पॉन्ड करवाना चाहते हैं वैसा कर रहे हैं कि नहीं। रिकवरी, अब होता है फाइनल रिकवरी कि अगर सिस्टम पूरा फेल हो गया तो क्या वो रिकवर होकर आ रहे हैं कि नहीं। एंड फिर रीजंस फॉर डिजास्टर, उसको वो करना कि ये डिजास्टर हुआ क्यों, क्या ये मेलिशियस था कि कोई सिस्टम डाउन हो गया, कि हमारे इंटरनल फॉल्ट के कारण हुआ। तो ये उसके 5 स्टेप्स होते हैं। एक्सटर्नल फैक्टर क्या होते हैं भाई? Data corruption, non availability, unauthorised access to data, failure of hardware या फिर नेटवर्किंग का, टेक्नोलॉजी में कुछ चेंज आया कि भाई किसी को आता ही नहीं है चलाना, कोई एक नया मॉड्यूल लाके दे दिया, बोला अब लोन कर लो, तो बोले भैया कहां से कर लें, हमें तो पता ही नहीं है कि ये मॉड्यूल क्या होता है, अभी तो इसके बारे में कुछ आया ही नहीं है। ह्यूमन फैक्टर्स कि भाई कुछ लोगों ने कुछ गड़बड़ की हो, लोगों ने मेलिशियसली किया हो, या उनको ट्रेनिंग नहीं मिली हो, कोई ऐसी जगह बैठ गए हो जहां पर उनको काम करना आता ही नहीं है। ब्रांच से आप सारे बंदों को उठा के आप अपने एरिया के 10 मैनेजर को उठाओ और उनको ट्रेजरी विंग में भेज दो, बैंक को अगले दिन ही 100 करोड़ का नुकसान हो जाएगा, because they have no idea how to operate in that particular environment. आप 10 ट्रेजरी वालों को उठा के ब्रांच में भेज दो और ब्रांच में उनसे बिल्कुल रूटीन ऑपरेशन करवाओ, वो लोग भी नहीं कर पाएंगे। तो इस तरीके से ऐसे कुछ ह्यूमन फैक्टर्स होते हैं जो रोल प्ले करते हैं डिजास्टर में। अब लीगल फ्रेमवर्क क्या है भाई? लीगल फ्रेमवर्क जितना भी इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन का है उसका IT act है, जो इंडिया इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट है इंडिया में, वो एक वो एक्ट है जो इस सारे लीगल फ्रेमवर्क है जो गवर्न करता है कि भाई अगर कुछ हो जाता है तो क्या उस पर पेनल्टी है, कोई अगर गड़बड़ करता है तो उस पर क्या पनिशमेंट दिया जाएगा। Model law on electronic commerce क्या था भाई? 1996 में UN commission on international trade law ने एक मॉडल लॉ बनाया था, वो था। IT India में कब आया? IT act 2000 में। ये मॉडल एक्ट को देखते हुए और भी चीजें इंडिया के कंटेक्स्ट में देखते हुए ये एक्ट को लाया गया। इसका फीचर्स क्या था? Non repudiation of secured electronic messages. कोई बंदा भेज रहा है तो ये नहीं बोल सकता मैंने नहीं भेजा था, उसका आईडी उसमें इंप्रिंट होके जाएगा और परमानेंटली इंप्रिंटेड रहेगा। IT offences, ये चैप्टर 9 है, ये आप याद रखना किस चैप्टर में आता है, कई बार ऐसा क्वेश्चन पूछ लेते हैं। Chapter 9 of the IT act में आता है। Government of India can declare any systems as protected system. आज से सिद्धार्थ का सिस्टम प्रोटेक्टेड सिस्टम है, अगर आपने उसको एक्सेस किया you will be jailed. Government of India has this power. Digital signature, अब लोगों को क्या लगता है कि भाई आपने कई जगह देखा होगा कि डिजिटल सिग्नेचर करना है, आपको पेन ड्राइव लगा के वो करना है, तो वो क्या होता है, मैं अपना सिग्नेचर की फोटो खींच के कॉपी करके चिपका दूं, क्या वो होता है? That is wrong. Digital signature is not a digital replica of regular signature. ये बेसिकली एक की होती है जो एन्क्रिप्शन और डीएन्क्रिप्शन का यूज करती है, which confirms the authenticity and integrity of the message. For example, आपके की में XYZ है, ये जब यहां पर जाएगा और ऑथेंटिकेट होगा ABC के पास, तब जाके वो ट्रांजैक्शन को सक्सेसफुल किया जाएगा। अगर यहां PQR चला गया तो ये ऑथेंटिकेट नहीं होगा, क्योंकि ये की सिद्धार्थ की थी, ये की श्वेता की थी, तो श्वेता को अलाउड नहीं है वहां पर ट्रांजैक्शन करना, तो इसलिए ये XYZ वाली की होगी। तो इस तरीके का ये बहुत लेमन टर्म्स में है कि डिजिटल सिग्नेचर क्या होता है समझने के लिए। मोस्ट कॉमन मेथड क्या होता है, पब्लिक की क्रिप्टोग्राफी। जो मैंने बताया ना, एक पब्लिक की रहती है, वो एनक्रिप्ट होकर जाती है और वहां पर सामने वाले के ताले की तरह जाती है। यहां पर एक आपने डब्बा लिया, उसमें ताला लगाया जिसकी दो चाबी थी, एक चाबी आपके पास, एक चाबी सामने वाले के पास। आपने ताला लगा के उसमें इंफॉर्मेशन डाल के उसको डब्बा भेज दिया, उसने अपनी चाबी से ताला खोला, डब्बे के अंदर की इंफॉर्मेशन देखी और यूज कर ली। तो ये होता है digital signature. It is a combination of public and private key which is used to authenticate the transaction. That is it. इतना ही बस आपको ध्यान रखने की जरूरत है। अब इसका क्या है कि जो डिजिटल सिग्नेचर का ये था working group on information security, electronic banking, technology risk management and cyber frauds. इसका एक वर्किंग ग्रुप बनाया गया जो आरबीआई ने बनाया, और किसके अंडर बनाया? सी रंगाराजन के अंडर। जी नहीं, उनके अंडर नहीं बनाया, ये बनाया गया जी गोपाल कृष्णन के अंडर। ये दिया, आप ध्यान रखिएगा। क्या होता है, मैंने जो आपको कई वीडियो पहले भी इंफॉर्मेशन दी थी, फिर से देता हूं। 10 में से 6 कमिटीज जो होती हैं वो सी रंगाराजन के अंडर कमेटी होती हैं। उन्होंने बहुत सारी कमिटीज हेड की। अगर आपको ऑप्शन आए, कोई भी आंसर नहीं आया तो उनका नाम टिक कर दीजिए, that is intelligent guessing, और भगवान पे भरोसा करके आपने टिक लगाया है। But if you can remember then obviously remember जिन लोगों ने भी जो पर्टिकुलर कमेटी के चेयरमैन थे उन कमेटी को आप याद रखिए। तो ये इसकी बेसिक कमेटी थी। इसके कुछ डिफरेंट चैप्टर्स थे, बहुत सारे चैप्टर्स में काफी बड़ी अच्छी मोटी रिपोर्ट थी। उसके चैप्टर्स के हम नाम देख लेते हैं क्या क्या थे। एक था IT governance के ऊपर, फिर था information security, IT operations, IT service outsourcing, IS information security audit, cyber fraud, business continuity planning. Business fail हो जाए तो कैसे उसको कंटिन्यूटी उसको हम करेंगे, कोई भी अनफोर्सीन इवेंट आ जाए तो उसमें हम कैसे कंटिन्यूटी रखेंगे उसकी, customer education and legal issues. तो ये ओवरऑल चैप्टर्स थे जो उस पर्टिकुलर कमेटी की रिपोर्ट में थे। ये वीडियो में हमने देखा कि क्या क्या सिक्योरिटी इश्यूज हैं, सिक्योरिटी फीचर्स वो हैं जिन जो बैंक थ्रेट्स हैं जो एक बैंक फेस करता है और उसको कैसे उसकी मिटिगेशन की प्लानिंग करता है। इस वीडियो के साथ हमारा module c कंप्लीट होता है। अगर आप हमारे और भी सारे ऑफरिंग्स देखना चाहते हैं तो आप www.magnetbrains.com पे जा सकते हैं। वहां लेफ्ट साइड पे आपके हमें सारे ऑफरिंग्स आपको हमारे दिख जाएंगे। इसमें सबसे नीचे जाके जब आप JAIIB CIB पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर डिपेंडिंग ऑन आपने किस पैक में सब्सक्राइब किया हुआ है आप उस पर क्लिक कर सकते हैं एंड आगे जाके आप देख सकते हैं कि भाई हमें को कौन सा पर्टिकुलर वीडियो देखना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज में आपको जो भी आपका पैकेज होगा उसकी सारी ऑफरिंग्स मिल जाएंगी एंड इसमें ही नीचे स्क्रॉल डाउन करके जब आप देखेंगे तो आपको module wise, chapter wise, paper wise सारे वीडियोस एक ही जगह पे मिल जाएंगे जो आप जाके देख सकते हैं depending on whatever your need is.
जब आप नीचे जाके किसी वीडियो पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके की एक विंडो खुल जाएगी। इस विंडो में आप जाके उस पर्टिकुलर एक वीडियो को पूरा देख सकते हैं, जिस भी वीडियो को आप देखना चाहते हैं। Apart from this, Magnet Brains आपको ऑफर करता है जितने भी गवर्नमेंट कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो गए, गवर्नमेंट के एग्जाम हो गए, नॉन गवर्नमेंट के एग्जाम्स हो गए, जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हैं उनकी आपको 100% फ्री क्वालिटी लेवल वीडियोस आपको ऑफर करता है। चाहे वो बैंक हो गया, एसएससी हो गया, आरआरबी हो गया, ये सब जाके इधर आप www.magnetbrains.com पे जाके देख सकते हैं या फिर आप उनके यूट्यूब चैनल पे जाके देख सकते हैं। Thank you for watching this video. I see you in the next video.